हेलो प्यारे बच्चों, तो जैसा कि आपको पता है कि हम लोग अब फर्स्ट चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं, ठीक है। और ये चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों, क्योंकि सबसे बड़ी बात इस चैप्टर में समझने वाला हिस्सा बहुत कम है और करने वाला काम ज़्यादा है। मतलब क्या, समझने के लिए इतना कोई खास वो नहीं है, जैसे कि वर्ड प्रॉब्लम तक आप करते आए हो कि पहले वर्ड्स को प-, यानी पूरी लैंग्वेज पढ़ो, फिर समझो, फिर करो, ऐसा कुछ नहीं है इसमें। इसमें आपके पास सीधा सीधा कंसेप्ट होगा, बस वो हर क्वेश्चन में वही अप्लाई करते जाना है, आपका आंसर बड़े प्यार से निकल जाएगा, ठीक है। तो इस चैप्टर का पहले मैं नाम बताता हूँ। इस चैप्टर का नाम प्यारे बच्चों आपका है real numbers, ठीक है। हिंदी में कहते हैं इसको वास्तविक संख्या। क्या कहा जाता है? वास्तविक संख्या। तो मेरे प्यारे बच्चों, वास्तविक संख्या क्या होती है, real number क्या होता है? देखो बच्चों, मेरी बात को ध्यान से सुनना। real number वो इस दुनिया के आप जितने भी नंबर लिख सकते हो ना, वो सारे नंबर real number होते हैं। जैसे one two three, one by two, four by three, minus one, minus two, minus three by two, ठीक है, रूट टू, रूट फाइव, ये सारा वन अपॉन में रूट फाइव, इस तरीके से जितने भी नंबर लिखते हो सारे के सारे नंबर real number होते हैं, बस एक को छोड़ के। क्योंकि भाई आपके मन में ये भी तो आ सकता है जब सारे ही रियल होते हैं तो अनरियल क्या होता है, ठीक है। तो बच्चों अनरियल जो होता है, ऐसे नंबरों को हम लोग कॉम्प्लेक्स नंबर के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये जो हम इलेवेंथ क्लास में बड़े डिटेल में पढ़ेंगे कि आखिरकार कॉम्प्लेक्स नंबर होता क्या है, ठीक है। लेकिन अभी आपको मैं बता दूँ कि सारे के सारे ये जो नंबर मैंने यहाँ पे बताए हैं आपको, ये सारे के सारे real number हैं। और इन real numbers को कई तरह के पार्ट्स में बांट दिया गया है, जैसे natural number, integers, real number, rational numbers, irrational numbers. ये सारे नंबर्स बच्चों आप लोगों ने अपने नाइन्थ क्लास में सीखा था। हिंदी में पूर्ण संख्या, प्राकृत संख्या, परिमेय संख्या, पूर्णांक, अपरिमेय संख्या, ये सारे, ठीक है। मैं जैसे मैं आपको लिखवा देता हूँ यहाँ पे ताकि आपको ध्यान रहे, ठीक है। जैसे मैं बता देता हूँ, ठीक। अब जैसे अगर मैं बात करूँ बच्चों नेचुरल नंबर, नेचुरल नंबर, प्राकृत संख्या, प्राकृत संख्या, तो बच्चों प्राकृत संख्या क्या होती है? एक, दो, तीन से लेके भाई जहाँ भी तक आप जानते हो, ठीक है। फिर इंटीजर्स, इंटीजर्स पूर्णांक क्या होते हैं बच्चों? पूर्णांक आपको पता ही है, नंबर लाइन में आप लोगों ने कई बार पढ़ रखा है ये, ठीक है, ये पढ़ रखा है। जैसे ये जीरो, ये minus one, minus two, minus three, minus infinity तक, ठीक है। और फिर ये वन, टू, थ्री, फिर ये इन्फिनिटी तक, इस तरीके से। तो ये सब क्या होते हैं बच्चों? पूर्णांक होते हैं, ठीक। अगला आता है रैशनल नंबर्स, रैशनल नंबर्स मींस क्या बच्चों? परिमेय संख्या, परिमेय संख्या। हाँ जी बच्चों, क्या होती है परिमेय संख्या? आसान भाषा में क्या कि P अपॉन में Q के फॉर्म में जो हो, ठीक है, या A upon में B के फॉर्म में हो, कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है, लेकिन एक शर्त है कि Q जो है वो जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, Q जो है वो जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, जीरो को छोड़ के कुछ भी हो चलेगा। जैसे एग्जाम्पल के लिए टू अपॉन में थ्री, वन अपॉन में टू या फाइव, सिक्स, ये भी परिमेय संख्या होती है। क्यों? क्योंकि इनके नीचे क्या होता है भाई, अपने आप में वन होता है, ठीक है। तो इस तरह के नंबर्स को बच्चों हम लोग कहते हैं रैशनल नंबर्स, ठीक है। और ज्यादा डिटेल के भी इसमें जरूरत नहीं है। और जैसे इररेशनल नंबर, ठीक है, इररेशनल नंबर्स, ठीक है, इररेशनल नंबर्स जैसे क्या भाई, अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या। अब जैसे नाइन्थ क्लास में आपने कंकरेंट पढ़ा था, आवृत्ति अनावृत्ति, इस तरह के नंबर पढ़े थे ना आपने। कंकरेंट नंबर हैं भाई, अगर रैशनल नंबर है तो कैसे हैं, मतलब रैशनल है तो मतलब टर्मिनेटिंग है कि नॉन टर्मिनेटिंग है, ठीक है। ये सब हम अभी पढ़ेंगे लास्ट में, लेकिन ज्यादा इसमें इस टेंथ क्लास के अंदर इस टॉपिक को इतना एलेबोरेट नहीं किया गया है, बहुत ही माइनर सी चीज सिखाई गई है इसमें। इसका जो सबसे मेन कंसेप्ट था ना प्यारे बच्चों, वो नाइन्थ के अंदर था, जो नाइन्थ के अंदर आपको कंप्लीट तरीके से सिखाया गया, ठीक है। मैं यहाँ पर आपको उतना ही सिखाऊँगा जितने के आपके उस चैप्टर में जरूरत है। हाँ, एक दो बातें कुछ फालतू एक्स्ट्रा हम पढ़ाएँगे, वो तो भाई हम करते ही रहते हैं कि भाई एक्स्ट्रा कुछ ना कुछ बच्चों को मिलता रहे। अब अपरिमेय संख्या कौन है? अपरिमेय संख्या जैसे root two, root three, root five, ये सारे बच्चों अपरिमेय संख्या है। ये सारी कौन सी संख्या है? अपरिमेय संख्या है। हाँ जी बच्चों, तो जैसे ये सारे नंबर कौन से होते हैं? इरेशनल नंबर होते हैं, ठीक है, अपरिमेय संख्या, ठीक है। अब अपरिमेय संख्या में भी बहुत तरह के होते हैं, ठीक है, परिमेय संख्या में भी बहुत तरह के होते हैं, जो रिपीट होते हैं, जो रिपीट नहीं होते हैं, जो टर्मिनेटिंग होते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग होते हैं। तो ये सारे टॉपिक मैं आपको इस चैप्टर के लास्ट में लेकर चलूँगा। अभी फिलहाल बस मैंने आपको ये बताया कि नेचुरल नंबर कौन है, इंटीजर कौन है, रैशनल नंबर कौन है, इरेशनल नंबर कौन है, इसके क्या-क्या पार्ट्स हैं, वो हम लोग चैप्टर के एंड में पढ़ेंगे, ठीक है। अब सबसे जरूरी बात, सबसे जरूरी बात ये नोट कर लिया होगा सभी बच्चों ने, ठीक है। सबसे जरूरी बात कि इस चैप्टर के अंदर हमें मेन सीखना क्या है। इस चैप्टर के अंदर बच्चों हमें मेन पता है क्या सीखना है कि कोई भी डिजिट किसी जब डिजिट से डिवाइड होती है, तो वो अपने हिस्से को किस तरीके से पार्ट में बदलते जाए, किस तरीके से पार्ट्स में बांटते जाए कि उसका एंड कुछ ना कुछ ज़रूर निकले। कुछ ना कुछ का मतलब क्या है, मैं कहना क्या चाहता हूँ, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड रहा होगा इस बात में, तो समझो। जैसे एक बात कहता हूँ, मान लीजिए आपके पास एक नंबर है सिक्स और मैंने इसको डिवाइड किया किससे, फोर से, ठीक है। अगर मैं इसे फोर से डिवाइड करूँगा तो देखो कुछ ना कुछ तो बच गया, लेकिन मैं चाहता नहीं कि कुछ बचे, ठीक है, तो मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ, डिवाइड करना चाहता हूँ। तो ऐसे कंडीशन में, ऐसी कंडीशन में बच्चों दो टॉपिक निकल कर आते हैं। ऐसे कंडीशन में दो टॉपिक निकल कर आते हैं जिसका नाम होता है एलसीएम और एचसीएफ, जिसे हम लोग हिंदी में लासा या मासा। जैसे लासा क्या मतलब भाई, लघुत्तम समावर्तक, और मासा क्या भाई, महत्तम समावर्तक। एलसीएम भाई क्या, एलसीएम क्या होता है जल्दी बता दो, लोएस्ट कॉमन फैक्टर यानी कि मल्टीपल, और एचसीएफ क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, ठीक है बच्चों। तो इस तरीके से अगर हमें real numbers में जब कुछ दो अच्छे महान टॉपिक ढूँढने होते हैं तो हम एलसीएम और एचसीएफ को चुनते हैं, ठीक है। मैं इस बार हाथों हाथ आपके आर डी शर्मा के क्वेश्चन जैसे मैंने थर्ड चैप्टर में भी कवर करता चला था, सेकंड चैप्टर में भी, तो इसमें भी करता चलूँगा, बेफिक्र रहना, ठीक। अभी फिलहाल बस आप इस चैप्टर को समझने की कोशिश करना कि आखिरकार ये डिवाइड के लिए ऐसा कौन सा नया टॉपिक निकाल दिया। तो वो टॉपिक निकालने वाले भाई साहब थे हमारे यूक्लिड। कौन थे? यूक्लिड, जिन्होंने यूक्लिड डिवीजन लेमा दिया। यूक्लिड डिवीजन लेमा, हिंदी में यूक्लिड विभाजन क्या है, प्रमेय, यूक्लिड विभाजन प्रमेय, ठीक है भाई। हिंदी इंग्लिश में क्या है भाई, यूक्लिड डिवीजन लेमा। बच्चों ये लेमा मैं पहले भी आपको सिखा चुका हूं, लेकिन अब एक बार फिर से बता रहा हूं। देखो बच्चों, याद करो, याद करो आप सभी, अंदर वाला कौन था जल्दी बता दो भाई, कौन था? डिविडेंट, ठीक है। ये कौन था? डिवाइजर। ये कौन था? क्वोशेंट, ठीक है, क्वोशेंट। और ये कौन था? रिमाइंडर, रिमाइंडर, ठीक है। अगर मैं हिंदी की बात करूँ तो हिंदी में मैंने बताया था ये कौन है? भाजक, हाँ, ये कौन है? भाज्य। ये कौन है? भागफल। और ये कौन है? शेषफल। यही सब पढ़ाया था मैंने।
ठीक है। फिर मैंने इनको बताया था कि इनको हम इस तरीके से लिख सकते हैं, मतलब जो बच्चों डिविडेंड है, भाजक है, उसे आप ए लिख सकते हो, डिवाइजर है, भाज्य है, वो आपको क्या बी लिख सकते हो, ठीक है। उसके बाद क्या भाई, यहाँ आंसर को क्यू और इसको क्या भाई, रिमाइंडर को क्या आर, यही बताया था। अच्छा, इसके बाद बच्चों मैंने आपको एक रूल सिखाया था। क्या रूल सिखाया था, ध्यान से देखना। मैंने एक आपको डिवाइड करके दिखाया था, मान लीजिए ये तेरह है, ठीक है, आपने इसे दो से डिवाइड कर दिया, तो आपने क्या किया भाई, सिक्स टाइम्स में डिवाइड किया, बारह आया, यहां बच गया एक, ठीक है। तो अब देखो ए जो है वो किसकी तरह लग रहा है, तेरह की तरह, दो जो है वो किसकी तरह लग रहा है, बी की तरह, और क्यू यहां पे क्या है, सिक्स, जबकि आर यहां पे क्या है, वन, आर यहां पे क्या है, वन। तो हमने क्या देखा कि बच्चों जो ए है, ए, ए वो किस तरीके से आ रहा है, बी और क्यू इन दोनों को अगर मल्टीप्लाई कर दूं मैं, बी और क्यू यानी कि तीन, ये छह गुना दो बारह हो रहा है, और जो भी रिमाइंडर बच रहा है, जो भी शेषफल बच रहा है, उसके साथ ऐड कर दूं तो मेरे पास ये बीच वाली पार्टी आ जाती है। सही बात है कि नहीं? हमने क्या देखा कि ये जो ए है बीच वाला, ये इसके बी के और क्यू के मल्टीपल और प्लस में रिमाइंडर के बराबर होता है। ये बात हमने सेकंड चैप्टर में भी सीखी है, ठीक। तो इससे हमें ये पता चलता है बच्चों कि A is equal to always क्या रहेगा, B into Q plus में R, मतलब जो डिविडेंड रहेगा वो डिवाइजर इंटू क्वोशेंट अपॉन में रिमाइंडर, जो भाजक रहेगा वो हमेशा भाज्य गुना में भागफल अपॉन में क्या रहेगा, प्लस में क्या रहेगा, शेषफल। और एक बात का बच्चों हमेशा ध्यान रखना, एक बात का हमेशा ध्यान रखना, क्या मैंने आपको याद करो x वाले में जब हम लोग एक्स एक्स वाली जब डिवाइड कर रहे थे तो उसमें बच्चों मैंने आपको एक बात समझाई थी कि अगर यहां पे पावर बड़ी है और यहां पे पावर छोटी है तो फिर हम आगे डिवाइड नहीं करते हैं। मतलब अगर यहां पे मान लो एक्स स्क्वायर माइनस टू है और यहां पर एक्स प्लस टू है, तो इसकी पावर बड़ी हो गई, इसकी पावर छोटी हो गई। तो बच्चों जब है तो दोनों में एक्स, लेकिन जब इसकी पावर बड़ी हो जाए और इसकी पावर छोटी तो भाई हम डिवाइड नहीं करते। क्यों? क्योंकि ये कहीं ना कहीं अपनी वैल्यू बड़ी रख रहा होगा और ये कहीं ना कहीं अपनी वैल्यू छोटी रख रहा होगा, इसीलिए डिवाइड नहीं करते। मतलब कहने का क्या है कि अगर ये नंबर बड़ा आ जाए और ये नंबर छोटा आ जाए तो डिवाइड करना बंद कर देते हैं। जैसे यहां देखो, इसमें देखो, ये देखो बी यहां पे बड़ा आ गया है, किससे, इससे, तो क्या मैं आगे डिवाइड कर रहा हूं? मैं आगे डिवाइड नहीं कर रहा हूं। तो बस बच्चों यहीं से एक रूल और बनता है कि ये रिमाइंडर जो होगा ना, रिमाइंडर ये हमेशा जीरो से बड़ा या जीरो के बराबर होगा। ये रिमाइंडर जो होगा हमेशा जीरो से बड़ा होगा या जीरो के बराबर होगा और हमेशा बी से छोटा होगा।
रिमाइंडर हमेशा किससे छोटा होगा? बी से छोटा होगा। क्यों? क्योंकि अगर बी के बराबर भी आ जाएगा तो भी डिवाइड हो जाएगा, और बी से बड़ा आ जाएगा तब भी डिवाइड हो जाएगा, लेकिन बी से हमेशा क्या होना चाहिए? रिमाइंडर छोटा होना चाहिए। ठीक है बच्चों, तो इस रूल को ही कहा गया यूक्लिड डिवीजन लेमा। इसी को क्या बोला गया? Euclid division lemma. तो जल्दी से इसको नोट करो, फिर कुछ क्वेश्चंस करवाना शुरू करता हूं। ठीक है, एक मिनट का टाइम है आप पे, करो। चलिए कर लिया होगा सबने। हम्म, तो शुरू करते हैं। हम्म, अब देखो बच्चों, तो देखो अब मैं आपको ये बता दूं, सबसे पहली बात, ये यूक्लिड डिवीजन लेमा किस चीज के लिए यूज किया गया है? यूक्लिड डिवीजन लेमा किस चीज के लिए यूज किया गया है? ये यूज किया गया है बच्चों एलसीएम और एचसीएफ निकालने के लिए। ठीक है, एलसीएम क्या होता है? Lowest common, lowest common multiple. Hindi में क्या बोलते हैं इसको? लघुत्तम। लघुत्तम मतलब छोटा, ठीक है, लघुत्तम समावर्तक। लघुत्तम समावर्तक का मतलब भाई छोटे छोटे पार्ट्स में इसको क्या कर दो भाई, बांट दो। फिर आता है एचसीएफ। ठीक है, एचसीएफ क्या होता है? Highest common factor, highest common factor, ठीक है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं भाई, महत्तम, महत्तम समावर्तक, यानी वो सबसे बड़ा नंबर जो इसको इजीली डिवाइड कर सके। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग भाई इसके ऊपर काम करते हैं। और अब देखो इसको यूक्लिड डिवीजन लेमा से हम लोग कैसे करते हैं, तो देखो यूक्लिड डिवीजन लेमा भाई आपको मैंने बता दिया कुछ इस तरीके का होता है। ठीक है, अब आप कर कैसे सकते हो, जैसे मान लो मैं आपके लिए एक क्वेश्चन लेता हूं, ठीक है, आपके लिए मैं एक क्वेश्चन लेता हूं, ठीक है, जैसे मानिए आपके लिए ना एक क्वेश्चन आ गया कि भाई 45 एंड 42 ये दिया हुआ है आपको, 45 एंड 42। चलो भाई अब इसमें आपसे पता है क्या बोला है कि मुझे ना इन दोनों नंबरों का यूज करके इसका एचसीएफ बताओ, मतलब महत्तम समावर्तक, हिंदी में मासा, ठीक है, बताइए। तो बहुत सिंपल, अब देखो इसको इस तरीके से करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको एक छोटा सा काम करना पड़ेगा। क्या? मैं यहाँ पे करा के दिखाता हूं आपको। दोनों में बड़ा नंबर कौन है? 455, उसको लिखो अंदर, और जो छोटा नंबर है उसे लिखो बाहर। ठीक है, अब इसे डिवाइड करते चलो, और आपके ऊपर एक शर्त है क्या कि तब तक डिवाइड करते चलो जब तक ये पूरी डिवीजन खत्म ना हो जाए। जैसे 42 वन जा 42, बचा कितना 3, नीचे उतरा 5, 35। अब देखो मैंने क्या बताया था, जब नंबर छोटा यहां वाला रिमाइंडर छोटा हो जाए ये बड़ा हो जाए तो डिवाइड नहीं करते। तो भाई अभी कहोगे कि सर आप तो कह रहे थे तब तक डिवाइड करते रहो जब तक नंबर पूरी तरीके से यानी रिमाइंडर जीरो ना हो जाए, तब तक डिवाइड करते रहो। मैंने क्या समझाया, डिवाइड तब तक करते रहो जब तक रिमाइंडर जीरो ना हो जाए। तो क्या हम यहाँ डेसिमल लगाए? नहीं बच्चों, आपको क्या करना है सुनो, आपने ये डिवाइड करके कितना रिमाइंडर निकाला 35। अब पता क्या करो, अब इसके बाहर एक ऐसा ऐसा फिगर बना दो, मतलब जो रिमाइंडर आया है उसे डिविडेंड की जगह ले आओ, ठीक है, डिवाइजर की जगह ले आओ, और जो यहाँ पे डिवाइजर था उसे अंदर ले आओ, ठीक है, इसको अंदर ले आओ, रिमाइंडर को यहाँ। अब 35 वन जा 35, कितना बचा 7, कितना बचा 7। अभी भी जीरो नहीं आया रिमाइंडर, फिर से इसके बाहर भी ऐसा बना दो। अब जिससे डिवाइड किया था उसे अंदर रख दो, सात पंजे पैंतीस, हाँ जी, अब पूरा कट गया, अब पूरा कट गया ना। तो अब देखो करेंगे क्या, इसको लिखेंगे कैसे, ध्यान से देखना बच्चों। A is equal to B into Q plus R होता है ना, तो जल्दी बताओ A की जगह पे इस टाइम कौन है, 455, और B की जगह पे कौन है, 42, Q की जगह पे कौन है, 1, प्लस रिमाइंडर की जगह पे कौन है, 35। पहला केस खत्म। अच्छा, अब सेकंड स्टेज पे, यानी ये स्टेप फर्स्ट मान लो, स्थिति पहली, स्टेप सेकंड देखना, स्टेप सेकंड देखो, हाँ भाई, स्टेप सेकंड में अंदर कौन है, 42, इसे यहां लिखो। B की जगह पे कौन है, 35, यहां लिखो। Q की जगह पे कौन है, 1, और R की जगह पे कौन आया, 7, इसको ऐसे लिख दिया, ठीक है। अब स्टेप थ्री, हाँ जी, अब बताओ अंदर कौन सा नंबर है, 35, बाहर कौन सा नंबर है, B की जगह 7, Q की जगह 5, और भाई लास्ट में 0। तो भाई हमें किस नंबर से डिवाइड करने के बाद जीरो मिल गया, तो हमें 7 से डिवाइड करने के बाद जीरो मिल गया। तो जिससे आखिरी में आप डिवाइड करोगे, जिससे आखिरी में आप डिवाइड करोगे वही आपका एचसीएफ होगा। तो आप यहां पे एचसीएफ का अंक क्या लिखेंगे, आप एचसीएफ का अंक लिखेंगे 7, यानी जिससे भी ये लास्ट में डिवाइड होगा बच्चों वही आपका क्या होगा, एचसीएफ होगा, ठीक है। जल्दी से नोट करो, एक क्वेश्चन और कराता हूं, जल्दी से नोट करो, एक क्वेश्चन और करवाता हूं, ठीक है।
चलिए ये नोट कर लिया होगा आपने, शुरू करता हूं मैं आगे। अच्छा चैप्टर है, मजेदार चैप्टर है, करने में आपको बहुत मजा आएगा, ठीक है ना। हम्म, ये भी मिटा देता हूं। हम्म, अब देखो आज मैं होमवर्क नहीं दूंगा आप लोगों को, ठीक है। अभी आप होमवर्क तो क्या है पीछे वाले की ही प्रैक्टिस करते रहो, क्योंकि अभी इसमें दो क्लास लगेंगे होमवर्क देने में, क्योंकि काफी नए नए क्वेश्चन पहले कराने पड़ेंगे मुझे, ठीक है। क्योंकि इसमें थोड़ा सा ना, थोड़ा सा पहले शुरुआत में सीखना पड़ेगा आपको अच्छे से। चलो अब जैसे एक क्वेश्चन मैं ये ले रहा हूं, eight six seven and two five five, या चलो देखते हैं, दे दूंगा होमवर्क भी, ठीक है। अब जैसे ये आ गया बच्चों, ठीक है, इसे वही फिर वही साइड में लगा लो। हाँ भाई एट सिक्स सेवन और किससे डिवाइड करना है, टू फाइव फाइव से, ठीक है। तो चलो तीन बारी में जाएगा, मुझे लग रहा है थ्री टाइम्स में हो जाएगा। तो ढाई सौ तिया साढ़े सात सौ, ठीक है, और पंद्रह सात सौ पैंसठ, सात सौ पैंसठ हो गया है ना। तो चलो भाई सात सौ पैंसठ माइनस करो, माइनस करो कितना आएगा, दो जीरो एक, एक सौ दो आया, ठीक है जी। अब रिमाइंडर देखो छोटा आ गया इससे। अब क्या करेंगे, इस वाले को अंदर और इस वाले को बाहर, तो एक सौ दो दूनी होता है बच्चों दो सौ चार, ठीक है। माइनस करेंगे एक और पांच इक्यावन आ गया। अब फिर छोटा आ गया ये, अब इसको बाहर इसको अंदर, तो इक्यावन दूनी एक सौ दो और ये आ गया आपका कट पिटा के जीरो। तो देखो हो गया। चलो करते हैं स्टेप फर्स्ट, या ऐसा लिख लो using Euclid division lemma, Hindi में हाँ भाई यूक्लिड विभाजन प्रमेय प्रयोग करने पर, प्रयोग करने पर ऐसा लिखना है बच्चों, ठीक है। अच्छा तो स्टेप फर्स्ट में क्या लिखोगे, स्टेप फर्स्ट में क्या लिखोगे, हिंदी वाले लिखेंगे चरण पहला, तो कैसे लिखेंगे, अंदर वाले को बाहर बराबर इसकी मल्टीप्लाई इससे, यानी b की जगह पे 255, q की जगह पे 3 प्लस r की जगह पे 102, ये हो गया। अब स्टेप सेकंड, चरण दूसरा, हाँ भाई अंदर वाले को a की जगह पे, बाहर वाले को b की जगह पे, 2 को q की जगह पे और 51 आया आपका रिमाइंडर, ये आ गया। अब आता है स्टेप थर्ड, अब आता है आपका स्टेप थर्ड। स्टेप थर्ड में अंदर की जगह 102, b की जगह 51, q की जगह 2 और r की जगह 0। तो लास्ट में डिवाइड किससे हुआ बच्चों, 51 से। तो इसका मतलब आपका जो एचसीएफ आया वो कितना आया, 51। कितना आया, 51। तो जल्दी से फटाफट इसको कवर कर लेंगे बच्चों, ठीक है, जल्दी से इसको कवर कीजिए। हम्म, इसके बाद मैं कुछ और क्वेश्चन ले रहा हूं, ठीक है, मैं कुछ और क्वेश्चन भी ले रहा हूं, वो भी देखिए। हम्म, इसको नोट कीजिए, जल्दी से इसको नोट कीजिए, फिर मैं और भी क्वेश्चंस ले रहा हूं।
अभी तो बहुत बड़े बड़े क्वेश्चन भी हैं, अभी ये मत सोचना कि मैं नहीं कराऊंगा, अभी तो बहुत सारे क्वेश्चन हैं, अभी तो मैं बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन ले रहा हूँ इस चैप्टर्स के, ठीक है। हम्म, हाँ, अब जैसे ये देखो, छोटे छोटे क्वेश्चन तो आप खुद ही कर लोगे, छोटे छोटे क्वेश्चन तो मैं आपको लिख के दे रहा हूँ, ठीक है, ये आपको घर से करके लाना है। देखो एचसीएफ निकालना है सारे नंबरों का, ठीक है, जैसे बत्तीस चौवन, अठारह चौबीस, सत्तर तीस, मैं बहुत सारे क्वेश्चन लिख रहा हूं, जो जो बोलोगे वो करा दूंगा, ठीक है। छप्पन अट्ठासी, ठीक है, चार सौ पिछहत्तर, चार सौ पंचानवे, पिछहत्तर, टू फोर्टी थ्री, टू फोर्टी, छः पाँच पाँच दो, एक पाँच पाँच, तेरह सौ पचासी, सौ, एक सौ नब्बे, एक सौ पाँच, एक सौ बीस, इन सभी का आपको वो बताना है, ठीक है। ये लो और क्वेश्चन लो, एक सौ पैंतीस, दो सौ पच्चीस, एक सौ छियानवे, अड़तीस हजार दो सौ बीस, एक सौ चौरासी, ठीक है, और दो सौ छिहत्तर, ठीक है। और देता हूं ये सारे क्वेश्चन होमवर्क में, पहले तो सोचा चलो नहीं दूंगा, लेकिन अब दे देता हूं। Nine three six six five seven, five nine two two five two, five zero six one one five five, ठीक है, one two eight eight five seven five. और देखता हूँ बाकी वर्ड प्रॉब्लम है तो वर्ड प्रॉब्लम तो मैं खुद ही कराऊंगा आपको, लेकिन अभी नहीं, बाद में, पहले इजी इजी क्वेश्चन देता हूँ आपको। हाँ, अब सारे वर्ड प्रॉब्लम है, ठीक है। तो देखो, तो हाँ जी बच्चों, अब इनमें से जल्दी से बता दो कौन सा क्वेश्चन मैं आपको करा दूं। मैं ना सोच रहा हूं दो क्वेश्चन आपको करा देता हूं, ठीक है। एक क्वेश्चन कराता हूं ये वाला, क्योंकि काफी बड़ा नंबर है। और बताओ और मेरे हिसाब से, मेरे हिसाब से, मेरे हिसाब से और कौन सा नंबर हमें बड़ा लग रहा है, एक ये वाला लग रहा है, ठीक है। तो ये दो क्वेश्चन मैं आपको करा देता हूं अभी, ठीक। बाद में ये मत कहना कि हाँ जी सर ने तो बस हमें होमवर्क दे देते हैं इतने कठिन कठिन। तो देख लो दो टफ क्वेश्चन वाले मैं करा देता हूँ। और टफ क्या होता है यार, कुछ नहीं होता टफ। ये नोट हो गया होगा आपका। और सब में पता है ना क्या निकालना है, एचसीएफ। सब में एचसीएफ मासा निकालना है, बता दूं मैं बाद में कहीं बोलो यार, सब में एचसीएफ निकालना है, मासा, ठीक है। होमवर्क चाहिए इसका मुझे, चलो शुरू करते हैं, ठीक है शुरू करते हैं भाई। पहले इसको करते हैं, क्या है 240 एंड 6 6552, इसका निकालना है। चलो भाई तो करते हैं 6552 और 240, तो कितनी बारी में जाएगा मेरे हिसाब से तो भाई 240 तिया 272 हो जाएगा, तो दो बारी में जाएगा, तो 480, 5 15 में से आठ गया 7 1, और ये नीचे उतरेगा 2, ठीक है। अब ये आ गया, ये नीचे आ गया 2, लेकिन अभी डिवाइड और होएगा। क्यों आएगा डिवाइड बच्चों, क्योंकि देख रहे हो ये नंबर बड़ा है, ये नंबर छोटा है, ठीक है। चलो डिवाइड करते हैं, तो 240 चौबीस है ना, 24 है ना, तो कितनी बारी में जाएगा, 240 पंजे कितना होगा, 0 0 और 12 ना, ये जाएगा दो सौ साली सत्ते जीरो आठ दो चौदह और दो सोलह, ठीक है जी। तो ये सात बारी में जाएगा 1680, ठीक है। ये आ गया दो, पंद्रह में से आठ गया सात, बस कट गया, ठीक है, बहत्तर। अब क्या होगा, अब देखो रिमाइंडर छोटा आ गया तो इसको अंदर इसको बाहर, 240, तो बहत्तर तो कितनी बारी में जाएगा भाई, बहत्तर तो काफी तक नंबर से चले आना चाहिए। तो अगर मैं बात करूं बहत्तर अट्ठे आठ दूनी सोलह और एक आठ सत्ते छप्पन, नहीं बहुत बड़ा हो गया, तो सात या इक्कीस, हाँ तीन बारी में जाएगा ये, आ, तीन तीन दूनी छः, सात या इक्कीस, इतनी बारी में। तो दस में से छः गया, कितना आया भाई चार, और तीन में से एक गया दो, चौबीस, ठीक है। अब आएगा बहत्तर, अब पता ना इसको बाहर इसको अंदर, तो ये तो तीन बारी में चला ही गया, बहत्तर कट गया जीरो, ठीक है। तो लो जी बन गया, कैसे आएगा, हाँ भाई यूक्लिड डिवीजन लेमा यूजिंग लिख लोगे, लिख लेना यूजिंग यूक्लिड डिवीजन लेमा, क्या लिखेंगे, यूक्लिड विभाजन प्रमेय प्रयोग करने पर। तो भाई अंदर वाली चीज पहले बाहर, 240 बी की जगह पे 27 क्यू की जगह पे, प्लस आर की जगह पे कितना आएगा 72, फिर 240 को इसकी जगह पे, हाँ भाई टू टू फोर्टी को इसकी जगह पे, 72 को बी की जगह पे, 3 को क्यू की जगह पे, आर की जगह पे 24, उसके बाद 72 को ए की जगह पे, 24 को बी की जगह पे, 3 को क्यू की जगह पे, 0। तो लास्ट में डिवाइड किससे हुआ? 24 से, तो एचसीएफ कितना आया? 24। एचसीएफ कितना आया? 24। ठीक है बच्चों, चलो अब इसको मुझे नहीं लगता यार कराने की जरूरत है, अब तो आप पता चल ही गया होगा कि क्या करना है, कि तब तक डिवाइड करते रहो जब तक रिमाइंडर छोटा ना हो जाए, तब तक डिवाइड करते रहो जब तक रिमाइंडर क्या ना हो जाए, छोटा ना हो जाए। तो प्यारे बच्चों आपको रिमाइंडर छोटा करके दिखाना पड़ेगा पहले, ठीक है। तो आप मुझे ये सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व करके नेक्स्ट क्लास में देंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में मैं आप सभी को ये सारे क्वेश्चन में जो दो चार क्वेश्चन होंगे, वैसे तो मैं उम्मीद करता हूं कि सारे क्वेश्चन आप लोगों के सही ही होंगे, ठीक है, और फिर भी मैं एक बार आंसर बता दूंगा सभी के, ठीक है, सभी के मैं आंसर बता दूंगा कि हाँ भाई किसका आंसर क्या है। अगर किसी का मैच ना कर रहा हो तो वो दोबारा ट्राई करना, ठीक है। तो आज की क्लास में यहीं तक कर रहा हूं क्योंकि ज्यादा बर्डन हो जाएगा, फिर काफी सारा काम है, ठीक है। तो उसके बाद फिर हम लोग इसको और भी डिटेल में पढ़ेंगे क्योंकि इसमें बहुत सारी चीजें सीखनी है, ठीक है, नई कुछ भी नहीं सीखनी, वही पुरानी चीजों को बस करते चले जाना है, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास में यहीं खत्म कर रहा हूं, ठीक है। अगली क्लास में फिर मैं इसे और आगे डिटेल में पढ़ाऊंगा और थोड़ी क्लास लंबी भी होएगी, ठीक है। चलिए।